मैं Er.Raja Sir आप लोग के समक्ष आ गए हैं, एक नए टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। स्वागत है आप लोगों का मेरे डीआरडीओ क्लास में। और डीआरडीओ क्लास यदि आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरे नंबर पे, मेरे कॉलिंग नंबर पे, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप अपना नाम, ट्रेड और आप अपना एड्रेस ये आप हमको भेज दीजिएगा, हम डायरेक्ट अपने डीआरडीओ के ग्रुप में ऐड कर देंगे और वहां पे आपको मुफ्त में पूरा pdf मिलेगा, डिस्क्रिप्शन के साथ, एमसीक्यू के साथ मिलेगा, हर लेक्चर का आपको वीडियो मिलेगा। यदि लेक्चर आपको इस वीडियो पे आप नए हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। यदि वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि इस तरह का वीडियो हमेशा अपडेट करते समय आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। गाइज ये डीआरडीओ का क्लास है। यदि आपका ट्रेड Mechanical Group से है, अर्थात Mechanical Group कहने का मतलब है फिटर है, टर्नर है, मशीन Machinest है, MMV है, तो या Welder है, या डीजल है, या टर्नर है, Tractor है, तो आप इस वीडियो के को देख सकते हैं। यदि इवन आप डीआरडीओ के साथ साथ आप इसरो का भी या आप आईओसीएल का सेल का भी फॉर्म भर सकते हैं या भरे भी हैं तो आप उसका तैयारी इसके तैयारी के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, ठीक है ना गाइस। क्योंकि ये टेक्निकल है, ये टेक्निकल क्लास है और ये टेक्निकल आपके लिए है, क्योंकि आपको पता है कि डीआरडीओ में टेक्निकल 80 क्वेश्चन पूछ रहे हैं टीयर 1 में, और टीयर 2 तो फुल्ली टेक्निकल है। तो बाबू इसमें टेक्निकल पे ही रिजल्ट गिरने वाला है। तो ज़्यादा विशेष जानकारी नहीं, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। यदि आप मेरे चैनल पर आप नए हैं तो पहले वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो गाइस चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। फिटर किसे कहते हैं? मेरा फर्स्ट टॉपिक है फिटर किसे कहते हैं। आपको भी दिख रहा होगा फिटर किसे कहते हैं। फिटर का मतलब होता है कारीगर, कारीगर का मतलब होता है टेक्नीशियन, ठीक है ना। तो वह व्यक्ति जो मशीन एवं उनके पुर्जों को फिटिंग या मरम्मत करता है। मतलब क्या है कि फिटिंग करने का मतलब क्या है कि कोई जैसे आप जाते हैं मशीन, मतलब आप अपने बाइक का सर्विसिंग के लिए, तो सर्विसिंग के लिए जाते हैं तो आपको क्या करता है कि सारा मशीन का आपके पूरा इंजन को खोल खाल के अलग कर देता है, फिर मोबिल ग्रीसिंग करने के बाद और या पार्ट खराब है तो उसको रिप्लेस कर देता है और फिर पुनः उसी तरह से उस स्थान पे व्यवस्थित भी कर देता है। तो वो, वो बंदा क्या कहलाया? टेक्नीशियन कहलाया, इज कॉल्ड फिटर कहलाया, कारीगर कहलाया, ठीक है ना। अब कहता है कि सामान्य फिटर किससे क्या तात्पर्य है, सामान्य मतलब जनरल फिटर से क्या तात्पर्य है, नहीं तो सामान्य कारीगर से क्या तात्पर्य है, ये होना चाहिए बात, ठीक है ना। तो सामान्य कारीगर वह है जो भारी हो या हल्का, मतलब अन अनस्किल्ड वर्क। देखिए अनस्किल्ड वर्कर जो होता है, मतलब अनस्किल्ड कारीगर जो होता है वो क्या होता है कि उसे जो भी काम दीजिएगा वो ना नहीं करेगा, वो करेगा क्योंकि मजबूरी है उसके साथ, वो करेगा। तो वो क्या कहता है कि जनरल फिटर क्या कहलाता है कि सामान्य फिटर वह है जो भारी, मध्यम, हल्का मशीन या उपकरण तथा इंजनों की मरम्मत करने एवं उन्हें जोड़ने का कार्य करता है। भाई मेरे, यदि आप जाते हैं इंजन को खुलवाते हैं तो उसके साथ साथ आपको देखिएगा कि एक कार्बोरेटर निकलता है, एक पिस्टन निकलता है, कनेक्टिंग रड निकलता है, उसके साथ क्रैंक शाफ्ट निकलता है, तरह तरह का उसमें स्पार्क प्लग निकलता है, उसमें तरह तरह के हर चीज़ रहते हैं। तो ये चीज़ जो बताती है ये हमारा फिर से मतलब क्या कहता है, कि ये हमारा काम जो असेंबलिंग करने का काम करता है वो फिटर करता है, लेकिन वो मशीन हल्का हो या भारी हो वो मैटर नहीं करता, सारा मशीन पे वर्क करता है, अर्थात ट्रेन ट्रेनिंग पीरियड में रहता है, वो हमारा सामान टेक्नीशियन कहलाता है, ठीक है ना, जनरल टेक्नीशियन, सिंपल टेक्नीशियन कहलाता है, ठीक है। अब चलिए बेंच फिटर क्या कहलाता है, से क्या तात्पर्य है, तो बेंच फिटर मतलब जिस तरह से बेंच ड्रिल मशीन होता है, बेंच लेथ मशीन होता है, मतलब क्या है कि पोर्टेबल पोर्टेबल टाइप, जैसे इंग्लिश में भाषा में यदि कहा जाए तो पोर्टेबल टाइप मतलब आप आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हो उसको बिना किसी खर्चा का, बिना किसी इन्वेस्टमेंट का, तो वो होता है हमारा बेंच फिटर का काम, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे देख लीजिए ना कि वैसा कि आसानी से आप किसी भी रिंच से या किसी भी आ, मतलब टॉर्क रिंच से या किसी प्रकार का इंस्ट्रूमेंट से आप यूज करके किसी पार्ट का मतलब किसी मशीन के पार्ट पुर्जों को मरम्मती करते हैं या उसको मेंटेनेंस करते हैं, तो वो हमारा क्या कहलाता है, वो व्यक्ति क्या करता है, वह व्यक्ति हमारा बेंच फिटर कहलाता है, ठीक है ना। अब चलिए विशेष निपुणता का प्राप्त फिटर किसे कहते हैं, चार नंबर में। तो विशेष निपुणता, देखिए इससे हम हट करके बात कर रहे हैं। निपुणता का मतलब होता नहीं, कहते हैं हम लोग गांव देहात में कहते हैं ना कि निपुणता, अरे फलाना ना बहुत निपुण है यार, तुमको गर्दा उड़ा देगा, वो हर चीज में पूरा एकदम विस्तार से जानता है, मतलब क्या है, निपुण है वो चीज, मतलब पूर्ण, मतलब एक्सपीरियंसेबल आदमी है। तो वही चीज कहता है कि वह कारीगर जो विशेष प्रकार के कार्य में निपुणता प्राप्त, विशेष स्पेशलिस्ट होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे आप मोटरसाइकिल जाते हैं मेंटेनेंस करवाने, तो उसमें जो कारीगर होता है हमेशा ग्लैमर का, ग्लैमर वाला मतलब ग्लैमर वाला काम करेगा, हमेशा ग्लैमर गाड़ी को ही मेंटेनेंस करते रहता है। तो स्पेशलिस्ट होना चाहिए। जैसे ब्रेन का डॉक्टर, ब्रेन का डॉक्टर अलग स्पेशलिस्ट होगा, पेट का अलग होगा, उसी तरह से ये भी होता है। तो उसी तरह से यहाँ पे है डाई फिटर, तो हमेशा डाई फिटिंग का काम करेगा, नहीं मशीन फिटर हमेशा मशीन फिटिंग का काम करेगा, टूल फिटर उसमें टूल्स को रिप्लेस करके फिटिंग का काम करेगा, इंजन फिटर जो इंजन को खोल करके फिर से रिप्लेस करके उसको फिटिंग कर देगा, टरबाइन फिटर, टरबाइन को हम बात करते हैं, टरबाइन से आ गया कि टरबाइन भी बहुत प्रकार के होते हैं, जैसे पेल्टन टरबाइन हो गया, फ्रांसिस टरबाइन हो गया, कपलन टरबाइन हो गया, नहीं उसके बाद स्टीम टरबाइन हो गया, बहुत सारे प्रकार के होते हैं। तो हम एक उठाते हैं स्टीम टरबाइन। स्टीम टरबाइन में भी यदि देखा जाए तो एक स्टेशनरी टाइप का होता है, वो बहुत बड़ा भारी भरकम होता है स्टीम टरबाइन, उसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं ले जाया जा सकता है। और उसमें फिटर काम जो करने वाला हो तो उसका एक एक फिटर का पेमेंट जो सुनिएगा अस्सी हज़ार रुपया तक का भी होता है। कहिएगा क्यों सर? क्योंकि एक्सपीरियंसेबल है और उस माहिर होता है एक चीज़ में। क्या चीज़ में? तो टरबाइन को मतलब असेंबल करने में। टरबाइन एक बहुत ही बड़ी मतलब इक्विपमेंट होती है और मतलब इससे बिजली जनरेट किया जाता है। तो आप समझ जाइए कि जितने भी नेशनल थर्मल पावर है वो सारे टरबाइन से ही बिजली बनाती है। अभी सोलर से बना रही है, लेकिन अभी टरबाइन से भी बहुत सारे जगह पे बन रहा है। तो ये चीज़ आपको समझना होगा कि टरबाइन फिटर का काम क्या होता है। तो उसमें भी आपको देखिएगा HP turbine, LP, IP turbine, LP turbine, generator, rotor, ये पांच भाग होते हैं। पेडेस्टल का भी बात करें तो कैनाल, जैसे हम कह दें कि यदि आप पानी अपने खेत में ले जाना चाहते हैं तो उसको आपको कैनाल बनाना पड़ेगा, मतलब एक चैनल बनाना पड़ेगा, और मेढ़ जिसको कहते हैं, मेढ़ बना करके आप अपने खेत में ले जा सकते हैं। तो it's called वो क्या हो गया, पेडेस्टल हो गया। तो वहाँ पे रोटर को मतलब फिट देने के लिए, लिफ्ट करने के लिए हम लोग तेल का सत्तर किलो मतलब सत्तर मतलब सत्तर के जी मतलब प्रेशर का हम लोग वहाँ पे तेल का प्रेशर डालते हैं उस रोटर पे, तो वो टूल्स एक तो वो क्या कैसे लिफ्ट करता है, उतना वजन वाला लिफ्ट कर जाता है, क्यों? तो वो फिटर का कमाल होता है, वो टॉलरेंस जीरो जीरो कहले रहता है और एकदम काम करता है मशीन, ठीक है ना। तो इसलिए ना पैसा लेता है जी। अब चलिए उद्योग में फिटर का क्या काम है भाई। जिस तरह से आप किसी भी कंपनी में देखिएगा या किसी इंडस्ट्री में देखिएगा, जिस तरह से एक मैनेजर का होना जरूरी है, एक टेक्नीशियन का मतलब मैनेजर का होना जरूरी है, फाइनेंस में होना जरूरी है, एचआर फाइनेंस में होना जरूरी है, उसी तरह से पाँच छः इंजीनियर का होना जरूरी है, टेक्नीशियन का जरूरी है, सुपरवाइजर का जरूरी है, रखना पड़ेगा, नहीं तो उसका, रज, उसका जो लाइसेंस जो होगा रद्द कर दिया जाएगा कंपनी का। तो ये चीज़ होता है, ठीक है ना। तो यहाँ उद्योग में भी एक होता है, बॉन्ड बनाया रहता है कि आपको रखना ही पड़ेगा, इसलिए आपकी कंपनी, बहुत सारी कंपनी आती है, कैंपस करती है, आपको लेकर के जाती है। आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले उन्नीस तारीख के डेट में कैंपस भी हुआ था आपके आईटीआई कॉलेज में, ठीक है ना। तो वो चीज़ है यहाँ पे। तो अब कहता है कि उद्योग में फीटर एक महत्वपूर्ण व्यक्ति माना जाता है, उसे विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने की काफ़ी अभ्यास होती है, मतलब काफ़ी एक्सपीरियंसेबल आदमी होती है, और मशीन को कार्यकारी हालत में बनाए रखने के लिए सुचारू रूप से, जैसे मशीन खराब होने होने को है तो वहाँ पे कॉल करेगा कि हाँ फलाना आदमी कहाँ है, उस मशीन पे वो पार्ट में क्या कुछ गड़बड़ी आ रहा है कि जिस कारण से क्या जो प्रोडक्ट निकल रहा है वो उसमें थोड़ा सा मतलब गड़बड़ गड़बड़ प्रोडक्ट निकल रहा है, तो वहाँ पे जाकर के वो सही करेगा। तो वो इस कॉल क्या कहा, उद्योग फीटर मतलब टेक्नीशियन कहलाया, ठीक है ना। निपुणता है और मशीन का रख रखाव और तथा मरम्मत करने की दक्षता बनाए रखता है, ठीक है ना। तो गाइस ये आपको पता चल गया कि आपको उद्योग फीटर का क्या तात्पर्य है। फिर कहता है एक कुशल फीटर को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। देखिए कुशल फीटर को ये चीज़ ध्यान में रखना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। यदि जैसे आप अपने खेत में पानी पटाने गए, यदि वहाँ पे कारीगर का तो काम आप ही किए, तो खेत में पानी पटाने गए तो आपको पानी निकालने का तरीका पता होना चाहिए कि किस तरह से हम अपने मशीन को चलाएंगे, किस तरह से हम पानी को पहुंचाए कि कम समय में हमारे पूरे खेत में हमारा पानी फैल जाए, ठीक है ना। तो वो तकनीक जो अपनाते हैं तो उसके बारे में आपको जानकारी रहता है तभी ना जी। नया आदमी जाएगा तो वो पानी चलेगा कि नहीं चलेगा कौन जानता है, मशीन ढोना भी व्यर्थ हो जाएगा। तो वही चीज़ है कि कुशल फीटर बनाने के लिए उसे हाथ द्वारा प्रयोग किए जाने वाले औजार, मापक यंत्रों जैसे आपको माइक्रोमीटर नापने आना चाहिए, मेजरिंग टेप चलाने आना चाहिए, नहीं वर्नियर स्केल चलाने आना चाहिए। ये सारा चीज़ आप लोगों को पढ़ना है और आप लोगों को बारीकी से सारा चीज़ पढ़ाएंगे। आप लोग बने रहिए मेरे चैनल पे, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपका हो गया, ये आपका एक कुशल फीटर का किन किन बातों पर ध्यान रखना है। नए बच्चे भी देख सकते हैं क्योंकि आपके लिए काफ़ी एडवांटेज देकर के जाएगा ये। और इनके अतिरिक्त उस कार्य को करते हैं और अपनी सुरक्षा आदि का ध्यान भी रखने का मतलब काफ़ी आवश्यक इनको होती है, ठीक है ना। सुरक्षा सावधानियां, ठीक है ना। सुरक्षा से क्या तात्पर्य है, अपने आप को अपने आप को, कार्यशाला को एवं अपने साथियों को दुर्घटना से बचाने की की कला को ही हम लोग क्या कहते हैं, सुरक्षा या सावधानी कहते हैं। मतलब इतना समझ जाइए कि आप किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आप यदि आपको हाइट पर पोल पर चढ़ा दिया, वहाँ पे किसी इक्विपमेंट को सेटअप करना है जो आप ही को आता है, और वहाँ बहुत भारी भरकम मशीन लेकर के गए, काम कर रहे हैं, नीचे रोड पर आदमी आ रहा है जा रहा है, यदि इन केस खुदा ना करे कि ऐसा काम हो आपसे नहीं, इन केस आपके हाथ से वो मशीन छूट जाए तो वो कहाँ गिरेगा, रोड पर गिरेगा। तो रोड पर कोई गाड़ी चल रहा है तो उसके सर पर गिरेगा, सर फटेगा, आदमी का एक्सीडेंट होगा और हो सकता है कि उसकी जान भी जा सकती है। इन केस आप ही काम करने जाए, आपको सेफ्टी बेल्ट दिया गया है, आप सेफ्टी बेल्ट नहीं पहने, सेफ्टी हेलमेट नहीं पहने और आप ही का हाथ छूट जाए तो आप क्या कीजिएगा, सेफ्टी बेल्ट तो आपको सहारा देता है, तो वहाँ पे आप गिर जाइएगा। तो वहाँ एक ये हो गया आपको सुरक्षा प्रदान करना, ठीक है ना। तो सो गाइज आपको ये सात तक कंप्लीट समझा हो, समझ में आया होगा। यदि समझ में आया होगा तो जरूर comment कीजिएगा, यदि अच्छा लगा होगा तो वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। ये डीआरडीओ का स्पेशलिस्ट हम स्पेशलिस्ट बैच चला रहे हैं, यदि आपको अच्छा लगा होगा जरूर सात से आगे नेक्स्ट क्लास में अपडेट करेंगे। धीरे से बारीकी से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका जैसे टॉपिक कंप्लीट होगा उसके बाद हम एमसीक्यू चलाएंगे। ये वन लाइनर क्वेश्चन है, इसको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप को क्वेश्चन ये नहीं कह देगा कि सेफ्टी बेल्ट के बारे में पूछ देगा, कह देगा कि सेफ्टी शू का उपयोग कहाँ होता है। तो आप भाई सेफ्टी शू का मतलब है कि आप किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो सेफ्टी शू आपको पहनना पड़ेगा, क्योंकि यदि किसी प्रकार का कील आपके पैर में चुभ जाए तो वहाँ पे हो सकता है कि आप वहाँ पे डैमेज हो, हो सकते हैं, आप वहाँ कार्य स्थल से आपको बाहर निकाल दिया जा सकता है, तो वहाँ पे बहुत सारा नुकसान हो सकती है। तो वो सारे नुकसान को बचने के लिए आपको सेफ्टी शू पहनना है, सेफ्टी जैकेट पहनना है, सेफ्टी हेलमेट पहनना है, सेफ्टी बेल्ट लगाना है, हर चीज़ से लैस होना चाहिए। तो विशेष इसकी जानकारी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देंगे। सो गाइज बने रहिए, नेक्स्ट वीडियो आपको फिर निरंतर मिलते हैं, कंटिन्यू डेली एक वीडियो मिलेगा। सो गाइज प्यार से बना करके रखिए और लोगों को शेयर कीजिए, सबको बताइए कि डीआरडीओ का class sir Raja sir start कर चुके हैं। और इसका मुफ्त में यदि आपको pdf चाहिए तो मेरे ग्रुप में जुड़िए। ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको अपना नाम, आपका ट्रेड और आपका एड्रेस चाहिए और अपना प्रोफाइल पिक्चर बिल्कुल चेंज कर दीजिएगा, नहीं लगे कि आप फलाना है, ठीक है ना। तो गाइज चलिए, आप चैनल पे नए हैं तो जरूर चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा। Okay, bye bye.